हेलो दोस्तों, आज इस video में हम लोग सीखेंगे किस तरह से MS Word में हम एक notebook page या पेपर रेडी कर सकते हैं। चलिए पहले मैं यहाँ पास आपको फॉर्मेट दिखा रहा हूँ। यहाँ वर्ड में देखिए हम यहाँ पास बनाए हैं एक notebook page. तो इस तरह से हम यहाँ पास कैसे MS Word में हम लोग बना सकते हैं इस video में हम लोग देखेंगे। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप शुरू करते हैं। तो मैं यहाँ पास एक नया डॉक्यूमेंट ले लिया। नया डॉक्यूमेंट लेने के बाद जस्ट हमको यहाँ पास पेज लेआउट टैब में जाना है। इसके बाद यहाँ सबसे पहले हम पेज का साइज अपना लेंगे कि हमको किस साइज में बनाना है। तो जस्ट साइज में हम लोग गए। साइज में जाने के बाद यहाँ से ए फोर सेलेक्ट कर लिए। उसके बाद ओरिएंटेशन में चल जाएंगे। यहाँ से ओरिएंटेशन हम यहाँ पास पोर्ट्रेट सेलेक्ट कर लिए। उस तरह मार्जिन में चल जाएंगे। मार्जिन में जाने के बाद नीचे कस्टम मार्जिन में क्लिक करेंगे। कस्टम मार्जिन में जाने के बाद यहाँ पास हमको जो मार्जिन सेट करना है चारों तरफ जीरो का मार्जिन सेट करना है। यहाँ पास टॉप में जीरो, टैब बॉटम बॉटम में जीरो, उसी तरह लेफ्ट में जीरो, राइट में जीरो। इसके बाद जस्ट हम यहाँ से करेंगे ओके। इसके बाद जस्ट फिक्स करेंगे, फिर ओके करेंगे। तो चारों तरफ हमारे पास जीरो का मार्जिन यहाँ पास सेट हो चुका है। अगर आपके पास मार्जिन सेट नहीं हो पाता होगा तो सिंपल यहाँ जो रूलर बार जो दिख रहा है यहाँ पर, जैसे मान चले राइट साइड का मेरे को मार्जिन सेट करना है तो इस तरह से कर्सर रखेंगे तो एरो आ जाएगा। अब लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए दबाते हुए इसको इस तरह से हम आगे बढ़ा देंगे। उसी तरह लेफ्ट का भी यहाँ पास इस तरह से कर्सर रखेंगे और इसको आगे बढ़ा देंगे। यहाँ पास इस तरह से कर्सर रखना है हमको, तो जब एरो आएगा तो एरो आने के बाद इस तरह से बढ़ा देना है। ठीक है, अब यहाँ पर हमको लाइनिंग इंसर्ट करना है। ठीक है, मतलब रो इंसर्ट करना है। तो यहाँ पर जस्ट इंसर्ट टैब में चल जाएंगे। इंसर्ट टैब में जाने के बाद यहाँ टेबल में चल जाएंगे और इस तरह से हम यहाँ पर रो इंसर्ट कर लेंगे। ठीक है, ये रो हमारा रो यहाँ पर इंसर्ट हो गया। अब इस रो का एक हाइट हमको देना है। तो इस रो को सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पर देखिए लेफ्ट साइड में हमारे पास टॉप बट टॉप में हमारे पास देखिए इस तरह से एक आइकन बना हुआ है। ये देखिए आइकन बना हुआ है। इसको हम सिलेक्ट करके हम क्या कर सकते हैं, पूरे रो को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो जब हम यहाँ कर्सर रखेंगे तो इस तरह से एरो दिख रहा है, इससे हम लेफ्ट बटन दबाएंगे, ठीक है, माउस का, तो इस तरह से पूरा सिलेक्शन हो जाएगा। इसके बाद जस्ट हमको यहाँ पास लेआउट टैब में जाना है और यहाँ पास देखिए हाइट शो कर रहा है। अब यहाँ पास हमको हाइट क्या देना है, यहाँ से अपना हाइट चूज कर लेंगे। ठीक है, तो जिससे मान चलिए हम यहाँ पास हाइट दे रहे हैं तो जीरो पॉइंट थ्री एट का हम हाइट दे रहे हैं। इसके बाद जस्ट एंटर कर दिए तो हमारे यहाँ पास हाइट भी सेट हो चुका है। इसके बाद हमको क्या करना है, यहाँ पास जो हमारा रो बना इस हुक रो को थोड़ा सा नीचे करना है क्योंकि हमको ऊपर में जगह देना है। तो यहाँ पास इसको हमको सेलेक्ट कर लेना है रो को पूरा और इसको हमको लेफ्ट बटन प्रेस करते हुए पकड़ के नीचे लाना है। इस तरह से हम यहाँ पास नीचे ले आएंगे। ठीक है, तो ऊपर में हमारा यहाँ जगह हो गया। अब यहाँ पास हमको सबसे लास्ट वाला रो में क्लिक करना है। इसके बाद जस्ट हमको टैब बटन दबाते जाना है। तो इस तरह से ऑटोमेटिक यहाँ पास नीचे रो आते जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पास इस तरह से हमको टैब बटन दबाते जाना है, नीचे हमारा ऑटोमेटिक आ जाएगा।
देखिए अब हमको यहाँ पास लास्ट स्टेप में ज़्यादा नहीं करना है, अगर मान और करेंगे तो सेकेंड पेज में चला जाएगा, तो बस हम इतना ही कर रहे हैं। इसके बाद हमको यहाँ पास क्या करना, ऊपर में लाइनिंग देना है, रेड कलर का लाइनिंग देना है। तो इसके लिए जस्ट इंसर्ट टैब में चल जाएंगे। इंसर्ट टैब में जाने के बाद यहाँ पास शेप में चल जाएंगे। शेप में जाने के बाद यहाँ पास हमारे पास देखिए एक लाइनिंग शेप है, इसको हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ शिफ्ट बटन दबाए रखना है हमको। शिफ्ट बटन दबाए रखेंगे, फिर इस तरह से हम लाइनिंग इसको यूज करेंगे, इस तरह से लाएंगे। ये लाइनिंग हमारे आ गया यहाँ पर, ठीक है। इसको एरो से हम अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। अब जस्ट इसको हमको यहाँ पर इस तरह सेलेक्ट कर लेना, जब यहाँ कर्सर रखेंगे तो एरो आएगा, इससे सेलेक्ट कर सकते हैं लाइनिंग को, ठीक है। डबल क्लिक करेंगे सेलेक्ट करते हुए। अब यहाँ पर शेप आउटलाइन शेप आउटलाइन में चल जाएंगे और यहाँ से हम रेड कलर का जैसे देना तो रेड कलर। अब इसको थोड़ा सा डार्क में करना है, थोड़ा सा विड्थ इसको थोड़ा सा बढ़ाना है, तो शेप आउटलाइन में जाएंगे और यहाँ से इसका जो विड्थ हम बढ़ा सकते हैं, यहाँ से थोड़ा सा थोड़ा सा डार्क कर लिए, ठीक है। अब इसी लाइनिंग को एक और हमको चाहिए इसका कॉपी, तो कंट्रोल बटन दबाए रखेंगे और यहाँ कर्सर रखेंगे तो इस तरह से प्लस का आ रहा है आइकन, ठीक है। अब लेफ्ट बटन दबाते हुए हमको इसको थोड़ा सा ऊपर बढ़ा देना है, तो जस्ट इसका एक कॉपी यहाँ पास आ जाएगा। ये देखिए हमारे पास हो चुका। अब यही लाइनिंग हमको इधर भी देना है, तो यहाँ से फिर से हम इंसर्ट में चल जाते हैं और यहाँ जस्ट हम शेप में चल जाएंगे और यहाँ से फिर से हम लाइनिंग चूज कर लेते हैं। अब फिर से यहाँ पास हमको एक लाइनिंग देना है, तो यहाँ पास इस तरह से लेफ्ट शिफ्ट बटन दबाए रखना है और यहाँ से हमको एक लाइनिंग फिर से देना है। यहाँ पास यहाँ देखिए इसको छोटा कर लेते हैं पहले, शिफ्ट बटन दबाए रखना है, पकड़ के नीचे तक कर देना है। उसी तरह फिर इसको भी अपना अच्छे से एडजस्ट कर लेंगे। अब इसका जैसे यहाँ कर्सर रखेंगे तो इस तरह से आ रहा है सिलेक्शन, डबल क्लिक करेंगे और यहाँ से शेप आउटलाइन में चल जाएंगे, कौन सा रेड कलर में करना है और कितना इसको डार्क करना है, यहाँ से हम जाएंगे विड्थ में और यहाँ से जैसे हम कर लिए इसको, ठीक है। अब इसी के जस्ट एक कॉपी चाहिए, पहले देख लेंगे कि हमारा अच्छे से नीचे तक है कि नहीं, नीचे ऊपर तक अच्छे से है कि नहीं, ये चीज़ हम पहले एक बार देख लेंगे, ठीक है हमारा। अब इसी चीज़ हमको एक और कॉपी चाहिए, तो यहाँ पास इस तरह सिलेक्शन करना है और यहाँ कंट्रोल बटन हम दबाएंगे, ठीक है। कंट्रोल बटन दबाएंगे तो प्लस का आइकन आ रहा है, फिर पकड़ के थोड़ा सा आगे बढ़ा देंगे तो जस्ट एक कॉपी हमारे पास आ चुका, ठीक है। ये देखिए इतना अच्छे से हमारा सेट हो चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर हमको क्या करना है, जो पेज के राइट साइड में हमको यहाँ पर जैसे डेट पेज का हमको यहाँ पर ऑप्शंस बनाना है, तो इंसर्ट में चल जाएंगे। इंसर्ट में जाने के बाद यहाँ शेप में चल जाएंगे। शेप में जाने के बाद यहाँ से अलग अलग शेप्स दिया हुआ है, कोई भी शेप्स ले सकते हैं। तो जैसे मान चले मैं यहाँ पर शेप ले लिया, यहाँ पर ये राउंडेड शेप ले लिया। अब इस तरह से शेप लेने के बाद इस तरह से हम यहाँ पर शेप इस तरह से इंसर्ट कर लेंगे कि इतना हमको यहाँ पर वो करना है, ठीक है। और इस शेप के ऊपर डबल क्लिक करेंगे, डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ शेप फिल में चल जाएंगे और यहाँ से हम कर देंगे नो फिल, ठीक है। अब इसका जो आउटलाइन दिख रहा है शेप का, इसको हमको रेड में देना है, तो शेप आउटलाइन में जाकर यहाँ से हम जैसे रेड दे देंगे, रेड हो गया। अब इसके अंदर हमको टेक्स्ट लिखना है, तो शेप के ऊपर बस इसको सिलेक्ट करते हुए राइट क्लिक करना है माउस का। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर शो कर रहा है हमारे पास क्या, एड टेक्स्ट। एड टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो कर्सर देखिए शेप के अंदर हमारे पास आ चुका, ठीक है। अब हमको क्या लेफ्ट साइड से लिखना है, तो हम यहाँ पास होम टैब में चल जाएंगे और जस्ट यहाँ से लेफ्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पास लेफ्ट, यहाँ पास लेफ्ट साइड में कर्सर आ गया। अब जैसे यहाँ पास हम लिख लेते हैं, तो जैसे फर्स्ट हम यहाँ लिख लेते हैं डेट। अब देखिए यहाँ पास हम लिख रहे हैं तो यहाँ पास लिखा रहा है लेकिन पता नहीं चल रहा है, तो सिंपल सेलेक्ट कर लीजिए, फॉन्ट हमारा चेंज है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से जैसे फॉन्ट हम लोग सेलेक्ट कर लिए, ये हो गया जैसे हम यहाँ डेट लिखे। अब यहाँ जैसे डॉट डॉट लगा लीजिए डेट के लिए अपना, ठीक है। अब उसी तरह हमको यहाँ जैसे पेज लिखना है तो एंटर करेंगे और यहाँ जैसे पेज लिखेंगे, ठीक है। इसके लिए भी आप डॉट डॉट लगा लेंगे यहाँ पर इस तरह से। अब यहाँ पास हमारे पास ये अच्छे से दिख नहीं रहा है, ठीक है, और स्पेसिंग कुछ ज़्यादा लग रहा है तो कंट्रोल ए करिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ देखिए हमारे पास शो कर रहा है लाइनिंग स्पेसिंग, इसमें चल जाएंगे और यहाँ से रिमूव स्पेस आफ्टर करेंगे तो देखिए हमारे पास इस तरह से यहाँ पर हो चुका। अब इसको अपना शेप को देख लेंगे कितना छोटा बड़ा चाहिए, उस हिसाब से हम यहाँ पर अच्छे से अपना एडजस्ट कर लेंगे। देखिए हमारे पास ये अच्छे से हो चुका, देख लीजिए हमारे पास ये अच्छे से हो चुका। तो इस तरह से देखिए हम यहाँ पास notebook ready कर चुके हैं। अब इसका एक बार हम प्रिंट प्रीव्यू देख लेते हैं। तो मैं यहाँ पास प्रिंट प्रीव्यू कर रहा हूँ तो देखिए हमारे पास एक अच्छे से आप ये रेडी हो चुका नोटबुक, ठीक है। तो इस तरह से हम यहाँ पास नोटबुक अच्छे से बना सकते हैं और इसको अपना यूज़ कर सकते हैं। तो ये प्रोसेस था, आप भी इस प्रोसेस को स्टेप बाय स्टेप देख के अपना नोटबुक बनाइए। तो I hope यह वीडियो आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.